कब्जा
अरे आप शांति रखो, कैसे कैसे आप लोग स्टैम्प ड्यूटी का इवेजन करते हो।
दी।
अब तो आपको तो कुल मिला के सारे जवाब देने पड़ेंगे।
ओके यार यार my lord.
आ जाइए पी थ्री में। गेम पकड़ा गया ना आपका?
नहीं नहीं my lord, ऐसा
नहीं पकड़ा गया अभी तो, अभी रुक जाइए, अभी फाइंडिंग आने वाली है। Whatever it may be, 27 लाख रुपया कैश लिया हुआ है आप लोगों ने।
my lord दिया है my
हाँ दिया है। सबसे पहले ब-, आपको ये भी बताना पड़ेगा 27 लाख ले कहाँ से आए थे। और अपराध करने की बात को हरिभजन कहेंगे तो वैसा ही फल मिलेगा।
lord.
मैंने आप लोगों से ये निवेदन करता हूँ कि पढ़ने से पहले एक एक कागज पढ़ो, एक एक लाइन पढ़ो, क्योंकि पकड़े जाओगे कोर्ट में। 145 की दरखास्त लगी, उस पर ऑर्डर हुआ कि आप जो हैं आपके खिलाफ ऑर्डर हो गया।
Yes, my lord.
अच्छा, तो 145 के ऑर्डर के खिलाफ तो डायरेक्ट हाई कोर्ट आता है क्या?
My lord, there was, I have, I have challenged that order, uh, being without jurisdiction, my lord, as the interim.
क्या तो क्या हमारे जो रिविजनल कोर्ट है, सेशंस कोर्ट
Well, for that, my lord, final order has to be there.
है,
Then final order has to be there, my lord. There is an interim.
P वन क्या है? पी वन क्या है?
P1 is, my lord, may kindly see at page, yes.
हाँ हाँ, तो ये ऑर्डर है।
अस्थायी स्थगन
अरे तो ठीक है, कोई फर्क नहीं पड़ता सर।
My lord, that will, that cannot be passed under 145. That is my grievance. My lord, after hearing that,
अच्छा, तो वो अटैच करके हम रिसीवर अपॉइंट करा देते हैं, हमें क्या प्रॉब्लम है सर?
my lord, that, इसमें petitioner, my lord, one, 145 4 में अपॉर्चुनिटी ऑफ हियरिंग के लिए है, उसके बाद final order can be done.
145 में ये तो हो ही सकता है ना सर। अरे 145 में क्या हो सकता है? हाँ हाँ, अरे तो क्या, क्या ऑर्डर क्या हो सकता है?
Whenever an executive magistrate is satisfied from a report of a police officer or
हम्म। अरे 146 पे आओ भाई।
146 power to attach subject to disputes, but that has to be, my lord, done even after hearing.
अरे आप आओ तो सही, कुछ कर, कर तो सकता है ना।
But <laughs> मुझे सुना तो जाएगा my lord.
हाँ तो सुनते हैं ना, पहले आप तो बताइए।
तो इसमें ये डायरेक्शन हो जाए my lord, then after hearing me, my lord, any appropriate order. But this interim order cannot be passed, my lord, in a first hearing, my lord.
हम्म।
That is my grievance.
हेमचंद जी और जगदीश जी आपस में भाई भाई हैं तो
नहीं नहीं. Hemchand is the person who is in the property, my lord, as a tenant earlier.
हाँ हाँ,
The, in the property of Vishnu, my lord, who is the father of respondent.
ये क्या है, ये क्या है सर कि ये शामिल शरीक भूमि स्वामी हक है और आप उसमें अवैध कब्जा कर रहे हो।
ये इसीलिए तो my lord, that is their application.
हाँ वही तो, शामिल शरीक हक का क्या मतलब है ये तो बताओ।
My lord, this brief story, my lord, or even my lord, my lord, since I was prepared with the intellect, property belongs to the father of private respondent number 5.
ये किसकी प्रॉपर्टी किसकी है? Number 5 means this Khemchand, sorry this Jagdish Prasad.
My lord, pass over merit में actually I was not prepared. I was prepared with the interlocutory application. Pass over पे ले ले my lord.
Jagdish Prasad, Jagdish Prasad ji के पिताजी की प्रॉपर्टी है।
पिताजी की है जिसने who has executed an agreement for sale with the proposed petitioner number 2.
यहाँ पे प्रपोज पिटिशन नंबर टू है नहीं, यहाँ पर सिर्फ एक ही।
नहीं तो आइए लगाए, इसलिए actually that question came in the earlier date my lord, that is yes
अच्छा, proposed petitioner number two, हाँ वो कौन सा एग्रीमेंट टू सेल है?
two. ये agreement for sale is P three my lord.
P three. अब जरा ये देखते हैं, अपन पढ़ लेते हैं इसका।
जी
ये कब हुआ? चौदह नौ दो हजार बाईस को।
यस।
तो आपको क्या तकलीफ हो गई सर?
नहीं ये तो एग्रीमेंट ये कर रहे थे इनफैक्ट
मेरे भाई शांति अभी रुक जाओ, मुझे पढ़ लेने दो। हम्म हम्म।
मतलब
सत्ताईस लाख की प्रॉपर्टी सत्ताईस लाख में बिक गई, पैसे सारे मिल गए, कब्जा दे दिया, हजार रुपए के स्टैम्प के ऊपर डॉक्यूमेंट है, एडमिसिबल कैसे है?
जी ये नहीं, इसके बाद फिर एग्री, ये फिर सेल डीड भी हुई।
कब हुई बताइए?
ये पी फोर में, पी फोर में all execute time was taken.
सत्ताईस लाख की प्रॉपर्टी दस लाख में सेल डीड होती है, हैं?
नहीं नहीं पूरा सत्ताईस ही दे दिया सर, सत्ताईस तो पहले ही दे दिया। ये
तो भाई साहब इसमें विक्रय मूल्य कितना लिया है? दो लाख छियालीस हजार चार सौ।
नहीं, there were two properties that is
तो भाई साहब ये जो सत्ताईस लाख का आपने एग्रीमेंट दिखाया वो बताओ, उसकी सेल डेट कहाँ है?
actually मतलब मैं इसमें ये, ये एग्रीमेंट फॉर सेल पढ़ लें, इसमें पूरी इबारत आई है।
उसकी
एग्रीमेंट पी थ्री
हाँ तो इसकी ये तो इवेजन ऑफ स्टैम्प ड्यूटी भी दिख रहा है। चलिए आइए सर,
इसमें मतलब मैं शुरू से पढ़ देता हूँ
आपने कुल सौदा सत्ताईस लाख का किया, जस्ट अ मिनट, एक सौ छब्बीस बटा एक एक एक, एक सौ छब्बीस बटा एक थ्री एक, राइट।
और टू प्रॉपर्टीज जी।
आपकी सेल डेट किस जम, किस जमीन की है?
सेल डीड फिर ये हो गई पी थ्री में मतलब
किसके कौन सी जमीन थी?
ये एक सौ सत्ताईस बटा छब्बीस बटा, आई एम सॉरी, एक सौ छब्बीस बटा बटा तीन बटा एक।
एक सौ छब्बीस, एक सौ छब्बीस बटा एक तीन एक, बस ये एक की हुई।
मुझे अखत से कब्जा
अरे आप शांति रखो, कैसे कैसे आप लोग स्टैम्प ड्यूटी का इवेजन करते हो, अब जरा सुन लीजिए मेरे।
<laughs> that is not the question.
अरे नहीं नहीं, ऐसा नहीं है, जब आप कोर्ट में आए हो तो अब now you are you are, अब तो आपको तो कुल मिला के सारे जवाब देने पड़ेंगे।
नहीं, we we are with the okay, we are we are my
आ जाइए पी थ्री में, खसरा नंबर कौन सा बिका है?
P three में my lord there are two properties mention.
कौन कौन से?
एक सौ छब्बीस बटा एक बटा एक जी जी, एक सौ छब्बीस बटा एक बटा तीन बटा एक जी, कुल सौदा,
बटा एक, तीन बार बटा एक, और एक एक सौ छब्बीस बटा एक बटा एक तीन बटा एक। और कुल जमीन, कुल जमीन, कुल जमीन
कुल भूमि शून्य दशमलव एक पाँच।
पी फोर पे आ जाओ
जी मैम,
जी। इसमें कौन सी जमीन बिकी है? पेज नंबर अट्ठाईस।
विक्रय जमीन का विवरण
हाँ,
इसमें मौजा सो एंड सो कहानी मेहता ऋण पुस्तिका खसरा नंबर एक सौ छब्बीस बटा एक बटा तीन बटा एक,
कुल जमीन
कुल एक सौ छब्बीस रकबा शून्य दशमलव एक पाँच।
गेम पकड़ा गया ना आपका?
नहीं नहीं मतलब ऐसा
नहीं पकड़ा गया अभी तो, अभी रुक जाइए, अभी फाइंडिंग आने वाली है।
मतलब
कैसी बातें करते हो गोलानी जी, आप तो शासकीय शासन की तरफ से भी अपीयर होते हो ना।
मतलब नहीं नहीं
जब आपके एग्रीमेंट टू सेल के हिसाब से दो जमीनों का कुल रकबा जीरो पॉइंट पंद्रह, whatever it may be, सत्ताईस लाख रुपया कैश लिया हुआ है आप लोगों ने।
agreement to sale मतलब दिया है मतलब
हाँ दिया है। सबसे पहले आपको ये भी बताना पड़ेगा सत्ताईस लाख ले कहाँ से आए थे। अब एक सौ छब्बीस बटा एक बटा एक और एक सौ छब्बीस बटा एक बटा तीन बटा एक का कुल रकबा जीरो पॉइंट पंद्रह है।
एक जीरो पॉइंट
आप ही का डॉक्यूमेंट है
नहीं, एक सौ छब्बीस बटा एक बटा तीन बटा एक का है शून्य दशमलव एक पाँच।
यार। अगर आपको जो पढ़ना पढ़ते रहिए, मुझे आपको लेना देना नहीं है। अब आप पैराग्राफ पेज नंबर छब्बीस पे आ जाइए और ईमानदारी से जोर से पढ़िए।
नहीं मान एक सौ छब्बीस
खसरा नंबर क्या है?
पेज नंबर छब्बीस पर।
खसरा नंबर क्या है?
यस, खसरा नंबर एक सौ छब्बीस बटा एक बटा एक बटा एक एवं एक सौ छब्बीस बटा एक बटा तीन बटा एक, कुल भूमि शून्य दशमलव एक पाँच।
हम्म, कुल भूमि, दो खसरों की कुल भूमि शून्य दशमलव पंद्रह हेक्टेयर है, है ना?
जी जी।
अब आपको कोई डाउट है? पहले बता दो मेरे को कितने में बेची गई।
नहीं, टोटल अमाउंट मान लो प्रथम बयाना ये ये सो है
Zero zero point one five hectare सत्ताईस लाख रुपए में बेची गई और ये सत्ताईस लाख रुपए सारे पा लिए गए, दे दिए गए।
दे दिए गए। मान
आ जाइए अब पी फोर में।
मान
इसमें कितने की सेल डीड की गई?
सेल डीड शून्य दशमलव
सौदा मूल्य दस लाख रुपए, बाजार मूल्य दो लाख छियालीस हजार रुपए।
जी मान
पेज नंबर सत्ताईस पे जमीन का विवरण, खसरा नंबर एक सौ छब्बीस बटा एक बटा तीन बटा एक कुल जीरो पॉइंट वन फाइव।
मान
जमीन उतनी रही, एक खसरा हटा दिया गया
मान
और सत्ताईस लाख का सौदा दस लाख पे आ गया।
इस पे माय लॉर्ड क्या हुआ था? My submission, my lord, my my submission.
हमें कुछ नहीं मालूम वो तो। अब आप, अब आप मैं, मैं कलेक्टर स्टैम्प के पास भेज रहा हूँ। स्टैम्प देखिए, स्टैम्प ड्यूटी के एवेजन के लिए भी हम पुलिस के पास भेज रहे हैं।
It's not. मैं इसमें फिर submission, my submission.
Whatever it may be. हाँ बताइए।
My submission is, my lord, initially what happened, the agreement for sale of one part of property took place.
I am least concerned. I am least concerned. I am reading what is mentioned in the agreement.
Well,
0.15 hectares of land was sold for an amount of rupees 27 lakh, and those 27 lakh were also paid and possession was given to you.
well,
Or 0.15 hectares of land was comprising of two khasras. और सेल डीड करते हैं दस हजार दस लाख की, वही 0.15 हेक्टेयर्स की, और चूंकि वो खसरा गड़बड़ हो जाते हैं तो वो एक खसरा गायब कर दिया।
or sale could not
खसरा से हमें मतलब नहीं है। 0.15 27 लाख का ट्रांजैक्शन हुआ है और सेल डीड की गई है 10 लाख में।
initially part.
इनिशियली इनिशियली छोड़ दीजिए, तो ये स्टैंप ड्यूटी का इवेजन है सीधा सीधा।
Well, Sale
तो इसको तो हम पुलिस को भेज ही रहे हैं।
नहीं, my lord, इसमें sale, my lord, what I am submitting is, uh, uh, that is not the grievance at all.
नहीं नहीं, आप मत बोलिए, मैं, मैं भेज रहा हूँ।
In fact, and that is not the story.
आपका नहीं होगा, मेरा है। एक बार शासन की कहती है सर आपको क्या ग्रीवेंस है? हम कहते हैं कि भारतीय कानून को अपहोल्ड करने की मैंने शपथ ली है, इसलिए मेरा ग्रीवेंस है।
No, that's, that's correct, my lord, sir.
अब आप कहते हैं आपका ग्रीवेंस नहीं है, पैसा तो आपने बचाया है।
This, this sale deed has not, would not have taken place.
Public money
That's what I would like.
three double six oblique twenty twenty four, three double six oblique twenty twenty four.
My lord, my lord, my, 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 my lord, respectful submission.
आप लोगों ने पहले ये जो टैक्स का इवेजन किया उसको फेस कीजिए।
That case, my lord, I my lord, sale deed हुआ ही नहीं, ये मैं बोलना चाह रहा हूँ। It
अभी आपने बोला था कि सेल डीड हो गई है,
supposed to have taken place, that has taken, क्योंकि उस दिन फिर फेलियर हो गया सर्वर, तो ये हुआ नहीं, इसीलिए तो ये बदल गए, क्योंकि इनके पिताजी खत्म हो गए उसके।
बस वो ठीक है, फिर बदलते रहे सर।
My lord, my lord,
अब आप मुझे एक चीज बता दीजिए, एक चीज अब आप बता दीजिए कि जब 27 लाख पे हो चुके हैं, कब्जा दिया जा चुका है,
हम्म, ऐसा कह रहे हैं वो, क्योंकि इसी का कॉन्ट्राडिक्टरी
शांति शांति शांति, अब आप एक सोच समझ के एक जवाब दे देना, कब्जा मिला है कि नहीं मिला है?
कब्जा है हम कह रहे हैं।
है ना?
हम्म,
तो आपके एग्रीमेंट में लिखा हुआ कब्जा दे दिया है, 27 लाख रुपए मिल चुके हैं। ऐसा ऐसी कौन सी चीज है कि जो सेल के सारे इंग्रेडिएंट्स को पूरी नहीं करती? तो ऐसे हजार रुपए के डॉक्यूमेंट को हम क्या करेंगे सर?
नहीं,
ऐसे हजार रुपए के डॉक्यूमेंट्स को हम क्या करेंगे? Is it not a document of, of sale? Whatever the, uh, nomenclature of this document may be.
my lord, may kindly, kindly appreciate one thing.
I am not going to appreciate anything unless and until you answer my query.
मैं, I must.
If this agreement to sell contains a recital that the entire consideration amount has been paid, possession has been delivered, whether it contains all the ingredients of sale requiring registration or not, and if it is an unregistered document in the, in the nature of a sale deed, then without impounding of this document, can, can it be admitted in evidence?
Well, if, if
इतना आंसर दीजिए पहले। If it can be admitted in evidence, then please satisfy me. If it can't be, then don't refer to this document.
cannot,
And if you can develop your argument without referring to this document, then you are invited.
my lord, my submission is, so far as this position is concerned, my lord, if possession is not given, then this document is if possession is given, then one,
हाँ. Fine, fine. तो अगर पोजेशन नहीं मिला है आपको, पोजेशन नहीं मिला है तो भाई साहब अच्छी बात है, तो फिर आप कैसे घुस रहे हैं?
then his possession, yes.
तो अगर आप कैसे घुस रहे हो वहां पे, फिर आप घुस कैसे रहे हो?
नहीं, my, my prime,
आप मुझे ये बताइए, अगर पोजेशन नहीं मिला है एग्रीमेंट टू सेल से, तो आप घुस कैसे रहे हो?
नहीं, क्योंकि that is
तो यही तो उसने कहा है कि मत घुसो, और क्या बोला है उसने?
नहीं, my lord, the intention of one four
इंटेंशन इंटेंशन छोड़ दीजिए। Once you are before the court of law, then you have to stick to the law, that is all.
and मैं I'm, I'm strict, trying to be strict on 145 also, my
No sir, you have to first of all Satisfy whether this agreement to sell contains all the ingredients of sale or not.
Even if, even if I do not refer this document, my lord, my
Yes, without referring to this document, you can develop your argument.
my my lord, kindly see,
इसको तो हम कह देंगे कि it is it cannot be looked into, इसको तो हम हटा देंगे। चलिए आगे बढ़े।
my lord, kindly see annexure P2, my lord.
तो what is it, what it is?
P2 are the, my lord, this uh, affidavit and uh, kiraya nama, which shows, my lord, that since
ये कब हुआ, किससे हुआ, सील ठप्पे नोटरी के दिख नहीं रहे हैं, एक पेज कटा हुआ है इस किरायनामा का, और आप कहते हैं मैं इसको रिलाई करूं। क्या किरायनामा के फ्रंट पेज के ऊपर सील ठप्पे नहीं होते हैं क्या?
true,
और ये सेकंड पेज कटा हुआ है क्या नहीं, या थर्ड पेज जिसको
that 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 is a clerical error, I believe, because that that my lord,
मुझे क्या मालूम, पिटीशन आपकी है, पिटीशन आपकी है, आप ही का डॉक्यूमेंट देख रहा हूँ।
yes, correct. Yes.
Whether this page number three जो ऐसे जो वैसे तो
Is is page number three is my lord, that is wrongly, that's why that's why it's
it has been scored out, page number one पे आपके नोटरी के कहाँ सील ठप्पे और सिग्नेचर हैं?
not there.
फिर क्या करें हम ऐसे कागज का, फर्जी कागज का
Not that.
क्या करें हम इसको सर?
My lord, my only gr- one grievance, if my lord could my lord see that.
अच्छा अब आ जाइए, इसी एफिडेविट का जो सेकंड पेज है तो उसमें भी कोई सील ठप्पे नहीं है,
My lord, my lord, the entire document is that's there.
है ही नहीं, ये तो फर्जी कागज है। तो इसका रिवर्स साइड आप लोगों ने लगाया नहीं ताकि पता ना चल जाए कि कब खरीदा गया था।
नहीं, ये नोटरी का एक सील लगा हुआ है।
कहाँ है नोटरी का सील लगा हुआ है?
ये पेज नंबर तेईस में आखिरी में।
अच्छा, नोटरी का ऐसे सील लगते हैं, कौन से आखिरी में लगे होते हैं?
अब that my lord, I I since my lord the document is given by the
आप जानो, हमें क्या लेना देना।
and there is one uh, certificate by the Gram Panchayat, my lord, page number 24,
अच्छा हाँ, क्या है?
says that कि uh, petitioner
तीन वर्षों से गोल्हानी कृषि केंद्र संचालित है, राइट?
hello ma'am
तो अब ये गोल्हानी, ये अब गवाही हुई ना सर्टिफिकेट, तो सब गवाही आप करा लीजिएगा, कौन मना कर रहा है?
ये तो चारू रूप से चल रही, तो वही तो हमारा ग्रीवेंस है my lord कि पहले हमसे गवाही तो ले लें, गवाही ले लें।
अरे गवाही कराओ। तो भाई साहब इनके गवाह, इनके सिग्नेचर, इनके एफिडेविट का है, पार्वती उइके जी के और सेक्रेटरी साहब के एफिडेविट होते तो अगर गलत होता तो हम तो सीधा कंटेम्प्ट नोटिस देते हैं इनको।
नहीं, ये तो साइन उन्होंने
मेरे यहाँ पे तो सर कोई भी कागज जो एफिडेविट के फॉर्म पे है, the deponent must be made clear के साहब यहीं से अंदर जाओगे अगर आपने झूठा दिया तो, क्योंकि क्योंकि मैं डरा नहीं रहा हूं।
then my lord, my lord, situation my
आप एफिडेविट फाइल करके क्या कहना चाहते हो, ये सच है, यही कहते हो ना आप?
my
ये कभी कहते हो कि सर ये झूठ है इसलिए मैंने झूठ एफिडेविट पे दिया, ऐसा बोलते हो कभी?
not
जब आप किसी डॉक्यूमेंट को सच होना बोलते हो और अगर वो झूठा पाया जाता तो कॉन्सिक्वेंसेस आपके हिसाब से क्या होने चाहिए?
my lord,
क्या होने चाहिए सर?
definitely my lord, they are they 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 are liable for perjury.
क्या definitely sir Liable for. इसीलिए मैं कह रहा हूं कि मेरे यहाँ एफिडेविट फाइल करने से पहले दस बार सोच लेना, क्योंकि जो वकील साहब बोलेंगे अगर वो नहीं निकला तो कहाँ उनका जगह है वो मैं जानता हूँ।
My lord, I pray to withdraw with liberty, my lord.
लिबर्टी विबर्टी कुछ नहीं सर, मैं तो हाँ मैं मैं मुझे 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 मैरिज के ऊपर आर्ग्यू में लिखने दो।
नहीं, फाइनल Order तो सुन के कर सकते हैं ना मतलब ठीक है, इंटरनेट Order दे No, I do not want anything on merit, my lord. I pray to
दोगे यार क्यों? अब आप क्यों डर रहे हो एग्रीमेंट टू सेल के ऊपर? अब आप क्यों डर रहे हो?
No, we are not.
क्योंकि आपने तो दस लाख में करना है, आपने तो अटेम्प्ट किया था दस लाख में करने का।
My submission is I was before your lord- lordship, my lord, on the order, interim order.
Uh, no, I am, I'm not going to allow you to withdraw it.
May I?
I'm not, I will not allow you to withdraw it. Court के ऊपर, पक्षकारों के ऊपर अगर धोखाधड़ी करने का प्रयास होगा तो I will not allow to withdraw it.
No, no, my lord, I know, my lord, that this one.
Three double six oblique twenty twenty four, this petition under article two twenty six of.
May kindly withdraw. I take my words, my lord, sincere apology.
आप डॉक्यूमेंट्स कहाँ से विड्रॉ कर लोगे?
No, my lord, withdraw the only, my lord.
आपने एग्रीमेंट टू सेल रिलाई किया है, उसको कैसे विड्रॉ कर लोगे?
I was
आपने वो प्रपोज्ड सेल डीड, आपने जो अटेम्प्ट किया है, आपको क्या लगता है कि अगर आपका सेल डीड नहीं भी हुई तो क्या अटेम्प्ट के केस में नहीं जाओगे आप? You attempted to evade the stamp duty, उसमें नहीं फंसोगे? आप लोग कैसे आर्ग्यू करते हो यार, और कैसे पिटीशन फाइल करते हो?
I give it to your lordship.
आई एम रियली शॉक्ड। ये एक मिनट लगता है मुझे डॉक्यूमेंट में देखने में, आप लोग एक सेकंड भी नहीं देखते उसको।
My apology.
आप खुद कहते हो कि हमने अटेम्प्ट किया था दस लाख में इसको सेल डीड करने का, तो whether making an attempt of to commit an offence is not an offence. फिर कैसे आप कह रहे हो कि सर सेल डीड नहीं हुई थी इसलिए नहीं होगा? तो I am I am directing the police to register a case against you. You have filed this document before this court. You have tried to convince this court that the, this is the reality. Once you are admitting that you had tried to execute the sale deed for a lesser amount, whereas this, uh, amount of rupees 27 lakh in cash has been paid by you. And who was the beneficiary of evasion of stamp duty, whether the seller or the purchaser? Who has to pay the stamp duty, sir? Whether the purchaser or the seller?
Purchase.
You are the ultimate beneficiary for, uh, uh, reduced amount of sale. You have made an attempt to evade the, uh, stamp duty. कैसे नहीं ऑफेंस होगा सर? Three double six twenty twenty four.
Ready to withdraw.
This petition under Article 220. ऐसे चीजों पे मैं विड्रॉ अलाउ नहीं करता सर, जहां पे ऑफेंस करें और पकड़े जाने पे विड्रॉ कर ले sir.
No, my lord.
This petition under Article 226 of Constitution of India has been filed against the order dated 21/12/2023 passed by SDO in criminal case number 42 of late 2023, by which an injunction order has been issued against the petitioner. One total area 0.15 hectares. He entered into an agreement to sell the aforesaid land on 14/9/2022. In the agreement to sell, it was specifically mentioned that the total transaction of the total consideration amount of the that the cons-, consideration amount of the entire transaction is rupees 27 lakh, and the entire amount of rupees 27 lakh has been received by the father of the respondent number 5 in cash.
on 14/9/2022.
Partial payment through RTGS also.
भाई साहब, विक्रय सौदा की कुल राशि 27 गवाहों से प्राप्त कर ली है।
प्रथम बयाना पैंसठ,
मुझे नहीं मालूम है जिसे मुझ पक्ष क्रमांक एक को रुपयों की आवश्यकता होने के कारण 15 जो कि है हाईवे से लग के 5 शटर लेंटर वाली स्थित है, पक्ष क्रमांक 2 को कुल 27 लाख में विक्रय किया हूँ। जिस विक्रय सौदा की कुल राशि 27 लाख रुपए क्रेताओं के क्रेता से गवाहों के समक्ष प्राप्त कर एक, एक हजार के स्टैम्प पेपर पर आज विक्रयनामा लिख रहा हूँ।
ये इसी में
27 लाख रुपए पूरे प्राप्त कर लिए हैं, जमीन का कब्जा दे दिया है। अब कोई राशि मुझ विक्रेता को क्रेता से लेना शेष नहीं है, वो जैसे चाहे जमीन को इस्तेमाल, हमें कुछ नहीं मालूम है।
ये इसी के ऊपर वाले पैरा में आया, पैरा के ऊपर आरटीजीएस से दस लाख, दस लाख आरटीजीएस से आया।
वो आप देखिएगा, वो ट्रायल कोर्ट में देखिएगा। हाँ तो टोटल तो है।
ठीक है, मतलब मैं तो इसलिए बोला था
अब आप आ जाओ सर, आ जाइए सर। कुल सौदा 27 लाख, प्रथम बयाना राशि छह लाख छह पैंसठ हजार अट्ठाईस छह बाईस को किया।
जी।
द्वितीय बयाना राशि पचास हजार ग्यारह सात दो बाईस को किया। खसरा नंबर की विक्रय राशि दस, दस लाख रुपए बैंक खाता।
ये ऐसा था
तो मैं कहाँ कह रहा हूँ कि आपका, आपने इनकम टैक्स का वायलेशन किया है?
नहीं मतलब मैं ये कहना मतलब विदाउट इनवाइटिंग my lords English my lord,
मैंने कब कहा कि आपने, मैंने, मैंने कब कहा कि आपने इनकम टैक्स के प्रोविजन का वायलेशन किया by making payment of more than twenty thousand in cash?
ये कह रहा
मैंने कब कहा सर आपको?
है ये जो एक सौ छब्बीस बटा एक बटा एक जो है उसकी दस लाख मतलब
क्या हुआ? Whatever it may be sir, please. अब आप मुकदमा लड़िएगा जब मजिस्ट्रेट साहब के यहाँ पे, फिर देखेंगे। जी madam. Which has already been received by the father of the petitioner, and on 14/9/2022 the possession of the property has also been given, and now from onward, today onwards, the father of the petitioner will not have any title over this title or claim over the said land and said property, and the petitioner is free to, registration number 2 is free to, uh, utilize the same as per his own wishes. Only system. It is submitted that thereafter an attempt was thereafter the sale deed was to be executed, and accordingly draft of the sale deed was prepared. But since the server was slow on the said date, therefore sale deed could not be executed. Thereafter the father of the petitioner expired, and the petition, uh, father of the respondent number 5 expired, and accordingly the respondent number 5 started disputing the agreement to sell and filed an application under section 145 of CRPC. Full stop. Although it is the case of the petitioner that because the server was down, therefore the sale deed could not be executed. But the question for consideration is as to whether the petitioners had tried to evade the stamp duty or not.
had made an attempt to evade the stamp duty or not. The agreement to sell has already been placed on record as, a, as Annexure P3, and 0.15 hectare of land was sold, was agreed to be sold for a consideration amount of rupees 27 lakh, and the entire consideration amount was also paid on 14/9/2022. Thus, the declaration made by the petitioners in the in the draft sale deed that the consideration amount is rupees 10 lakh was with a clear intention to evade the stamp duty, for the simple reason that it is for the purchaser to pay the stamp duty, and by showing the lesser consideration amount, the petitioners try to evade the stamp duty on rupees 17 lakh. It is true that the sale deed could not be executed, but at making an attempt to evade, making attempt to commit an offense is also an offense. Under these circumstances, the petitioners cannot run away from their criminal liability of making an attempt to evade the stamp duty. Full system. The petitioner has filed a certificate issued by Gram Panchayat Mehta, Janpad Panchayat Ghansaur, District Seoni, which reads as under. Page 24. The rent note which has been filed by the petitioner is dated 21/1/2017. Another unnotarized rent note has also been filed by the petitioner, which is dated 3/12/2015. Thus, if the petitioner wants to claim that he is in possession of the property in the capacity of tenant from the year 2015, then the certificate issued by the Janpad Panchayat will completely demolish the case of the petitioner. The certificate issued by the Gram Panchayat has already been reproduced. This certificate was issued on 20/12/2023, and according to this certificate, the petitioner, the business in the disputed premises for, for the last 3 years. If the petitioner was inducted as a tenant in the year 2015, then that means he must be running his business for the last 8 years on the date of issuance of certificate. Whereas the certificate says that the petitioner is running the business for the last approximately 3 years. Thus, the documents filed by the petitioner are self-contradictory to each other. Under these circumstances, where the petitioners had made an attempt to evade the stamp duty, accordingly, the collector stamps, Lucknow, uh, Seoni, is directed to take note of, take cognizance of the attempt made by the petitioners to execute the sale deed at a lesser consideration amount in the light of the agreement to sell executed between the petitioner number 2 and the father of the petitioner number 5, and if it is found that the petitioners have made had made an attempt to commit any offense by evading the stamp duty, then shall, uh, law, shall take further action in accordance with law for prosecution of the petitioner. As no case is made out, as the petitioners have failed to make out a case, prima facie case for retaining their possession over the Khasra number 126 oblique 1 oblique 3 oblique 1, therefore no case is made out warranting interference. The petition fails and it is hereby dismissed. दुख की बात है, आप लोग पढ़ते नहीं हो, कागज देखते नहीं हो। मुंशी जी इसको भी लगा देना, मुंशी जी उसको भी लगा देना।
I'm, I'm sincerely
आपने सर्टिफिकेट एफिडेविट लगाया और एफिडेविट आपके सर्टिफिकेट के कॉन्ट्रेरी जा रहा है, ये तक नहीं देखा आप लोगों ने।
तीन साल।
आप क्या करोगे सर? हमारे यहाँ तो माइन्यूट स्क्रूटनी चलती है।
But my only thing is
हो गया, अब हो गया सर, हो गया,
because my lord,
हो गया, अब कुछ नहीं है।
आए थे हरि भजन को सर, आए थे हरि भजन को
तो भाई साहब, आप हरि भजन को अगर मंदिर में जाके हरि भजन करेंगे तो पुण्य मिलेगा, और अपराध करने की बात को हरि भजन कहेंगे तो वैसा ही फल मिलेगा।
my lord वही करना है।
अगर आप साफ दिल से भजन करेंगे तो हरि मिलेंगे, और अगर आप पाप करने के आशय से भजन करेंगे तो फिर भगवान को तो आप नहीं अब
My lord, my, my, my focus was on my apology,
धूल झोंक पाओगे।
I diverted.
तो ये तो अब आप जानो आप किस मन से, हमने तो आपके आशय बता दिए सारे, कि आपके सारे आशय गलत थे।
My lord would do the justice, I know, my lord, but my lord would do the justice, my lord, but this because of my lord, my lord.
हैं? हाँ हाँ, justice ही तो है, और क्या किया मैंने? मैंने आप लोगों से ये निवेदन करता हूँ कि पढ़ने से पहले एक एक कागज पढ़ो, एक एक लाइन पढ़ो, क्योंकि पकड़े जाओगे कोर्ट में। आप लोग कहते हैं क्या फर्क पड़ता है। अगर आप यही देख के बता देते कि भैया फंस जाओगे, रहने दो, 145 लड़ लो, तो नई मुसीबत नहीं आती। साहब देखो एग्रीमेंट टू सेल भी है, ऐसा भी है, हाँ हाँ चलो मुंशी जी ये भी फाइल कर देना, ये भी फाइल कर देना, डिक्टेशन दे दिया। अब वो बिना देखे मुंशी जी फाइल कर रहे हैं, या जूनियर फाइल कर रहा है, या बिना देखे आपने फाइल कर दिया। बहस करो फिर, क्योंकि जब हम कहते हैं कि पढ़ो तो आप लोग को बुरा लगता है। फेस करो, हमें क्या है। नेक्स्ट।
Step number 22. Three.